Welcome to WAP Institution, an international brand of software engineering education.
Hello students, data structure का चैप्टर फोर है। चैप्टर थ्री पढ़िए क्योंकि चैप्टर थ्री में algorithm अच्छी तरह से सिखाया गया था आपको। चैप्टर थ्री आएगा तो ही ये चैप्टर आप समझ पाओगे। वैसे प्लेलिस्ट में जाएंगे तो data structure का प्लेलिस्ट मिलेगा जहां प्रीवियस सारी वीडियोज आप देख पाएंगे। शॉर्ट्स प्लेलिस्ट को ज़रूर ब्राउज़ कीजिए। छोटे छोटे वीडियो के शब्दों में आपको बड़ी बड़ी चीज़ों को समझाया गया है शॉर्ट्स के अंदर। और यहाँ एक और प्लेलिस्ट आपको दिख जाएगा, स्पेशल वीडियोज़ फॉर डेवलपर, काफ़ी बेनिफिशियल है, इसे भी चेकआउट कीजिए। इस वीडियो में हमें flow chart के बारे में समझना है। जिस तरह से algorithm का इस्तेमाल किसी इंसान को सॉफ्टवेयर कैसे बनेगा ये समझाने के लिए करते हैं, वैसे ही flow chart का भी इस्तेमाल किसी इंसान को ही सॉफ्टवेयर कैसे बनेगा ये समझाने के लिए करते हैं। लेकिन अंतर क्या है, दोनों में से किसका इस्तेमाल करेंगे ये आपको flow chart पढ़ने के बाद समझ में आएगा। जब आप सॉफ्टवेयर बनाने का तरीका algorithm में राइट करते हो तो स्टेप बाय स्टेप हर एक प्रोसीजर को आपको राइट करना पड़ता है इस तरह से। flow chart में भी वैसे ही होता है, लेकिन अक्षरों से ज़्यादा हम सिंबल का इस्तेमाल करते हैं। अब देखिए algorithm में सिर्फ हमने टेक्स्ट राइट किया, लेकिन flow chart में टेक्स्ट के साथ साथ सिंबल भी हमने ड्रॉ किया और हर सिंबल अलग अलग होते हैं flow chart के अंदर, हर काम के लिए अलग अलग इस्तेमाल करते हैं। जैसे स्टार्ट करने के लिए अलग सिंबल, अगर कहीं पे वेरिएबल आपने डिक्लेयर किया उसे दर्शाना है तो flow chart में अलग सिंबल होगा। यूजर से इनपुट लेकर उसे दर्शाना है flow chart के शब्दों में तो उसके लिए अलग सिंबल होगा। तो जनरली flow chart में आपको सिंबल्स को पढ़ना है और पहचानना है कि कौन सा सिंबल कब इस्तेमाल करेंगे। और जिस तरह से algorithm में टेक्स्ट आप अपने शब्दों में राइट करते हो वैसे ही आप सिंबल के अंदर टेक्स्ट अपने शब्दों में राइट करोगे। लेकिन हाँ, सिंबल मीनिंगफुल होना चाहिए। अगर आप इनपुट लेने का algorithm डिफाइन कर रहे हो flow chart में तो जो शेप होगा वो इनपुट वाला ही होगा। आउटपुट प्रेजेंट करना है तो जो शेप होगा वो आउटपुट वाला ही होगा। आगे पढ़िए, समझ में आ जाएगा आपको। देखिए अलग अलग शेप है flow chart में, ये समझ गए तो अपने आप आपको flow chart बनाने आ जाएगा। ये जो शेप आप देख रहे हो राउंडेड रेक्टेंगल, यानी एक ऐसा रेक्टेंगल जिसका कॉर्नर गोला होगा, उस शेप का नाम होता है ओवल। जैसे flow chart बनाना है तो शुरुआत कहीं ना कहीं से तो करना होगा, तो सबसे पहला जो शेप बनेगा आपका flow chart में वो यही होगा और सबसे अंत में भी जो शेप बनेगा वो यही होगा। ओके, तो ऐसे आपका flow chart शुरू हुआ और सेम ऐसे ही flow chart आपका बंद होगा। बस यहाँ पे लिखेंगे एंड। अब जो भी flow chart के रिगार्डिंग हम बनाएंगे वो सारा इसके बीच में होगा, यानी कि अब हम जो भी सिंबल वगैरह बनाएंगे अपनी मर्जी से इस तरह से, या जो भी अभी आप पढ़ोगे वो सारा इसी के बीच में होगा। तो ये एक सिंटेक्स हो गया आपका, यहाँ से स्टार्ट होगा और यहाँ से क्लोज होगा।
अगला शेप है यहाँ पे रेक्टेंगल। कोई भी कॉमन फंक्शनैलिटी आप अपने प्रोग्राम में हैंडल कर रहे हो, जैसे कि वेरिएबल डिक्लेयर करना, वेरिएबल में वैल्यू को असाइन करना, या एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, सब्सट्रैक्शन, ये सब करके किसी और वेरिएबल में रखना, तो ऐसे बेसिक फंक्शनैलिटीज़ को प्रस्तुत करने का काम इस शेप के अंदर करेंगे, यानी कि रेक्टेंगल शेप के अंदर। अब आता है पैरेललोग्राम। यूजर से आप इनपुट ले रहे हो या यूजर के सामने आउटपुट स्क्रीन पे कुछ आप प्रस्तुत कर रहे हो, तो उसका जो algorithm आप राइट करोगे flow chart में वो इस शेप के अंदर होगा, पैरेललोग्राम शेप के अंदर। If else या स्विच स्टेटमेंट की अगर आप कोडिंग दर्शाना चाहते हो तो इस शेप के अंदर दर्शाएंगे, डायमंड शेप के अंदर। स्टेप्स को दर्शाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। जब हम बनाएंगे flow chart तो आपको समझ में आ जाएगा। अगला शेप है सर्कल। सपोज कीजिए अगर फंक्शनैलिटी बहुत ज़्यादा है आपके प्रोग्राम में तो हम उसे छोटे-छोटे flow chart में डिवाइड कर देते हैं। तो मान लीजिए एक प्रोग्राम के लिए आपने दो flow chart बनाया, दोनों को आपस में जोड़कर प्रस्तुत करना है तो इसका इस्तेमाल करेंगे। अब इस प्रोग्राम को देखिए, इस प्रोग्राम के लिए अगर flow chart बनाना है तो कैसे बनाएंगे ये अभी सीखेंगे हम। बेसिक सा प्रोग्राम है, तीन वेरिएबल है। यूजर को मैसेज देंगे पहला इनपुट एक्स में, फिर मैसेज देंगे दूसरा इनपुट वाई में, और फिर एक्स प्लस वाई को ऐड करके जेड में रख देंगे और आउटपुट स्क्रीन पे जेड के वैल्यू को प्रिंट कर देंगे। यहाँ देखिए सिंटैक्स शुरू करके बंद किया गया। सबसे पहला काम क्या है, एक्स वाई जेड, ये तीन वेरिएबल हमें डिक्लेयर करना है। ज़रूरी नहीं है कि जिस तरह से algorithm में आप हर एक स्टेप को डिफाइन करते हो, जैसे देखिए algorithm में पहला स्टेप, दूसरा, तीसरा, वैसे यहाँ flow chart में करो। अगर आप लगातार अपने प्रोग्राम में एक ही प्रकार का काम कर रहे हो तीन चार लाइंस में, तो आप flow chart में चार बार उसे प्रस्तुत नहीं करोगे। अब जैसे algorithm मुझे राइट करना होगा इसका, तो हमें लिखना होगा step one declare x variable, step two declare y variable, step three declare z variable. लेकिन flow chart में तीन बार राइट करने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ जो तीन काम हमने किया वो एक तरह से एक ही प्रकार का है, तीनों हमने वेरिएबल ही डिक्लेयर किया, तो हम एक ही बार में दर्शा सकते हैं तीनों के लिए। तो जहाँ भी वेरिएबल डिक्लेयर करना हो या वेरिएबल में डेटा असाइन करना हो तो इस रेक्टेंगल शेप का इस्तेमाल करेंगे, या कोई भी कॉमन फंक्शनैलिटी जहां आपको समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सा flow chart का शेप यूज होगा वहां पे आप रेक्टेंगल का इस्तेमाल करोगे। वैसे flow chart कॉपी पे बनाया जाता है, एग्जामिनेशन में क्वेश्चन होता है, इस तरह से प्रोग्राम्स होता है और, और कहा जाता है आपको flow chart बनाने को, तो वहाँ जो पेपर मिलता है आपको आंसर लिखने के लिए वहीं पे हम flow chart को बनाते हैं। आप सिस्टम पे पढ़ रहे हो इसीलिए मैं एम एस वर्ड के अंदर इसे बना रहा हूँ। यहाँ देखिए इस तरह से रेक्टेंगुलर शेप को बना लेंगे और इसके बीच में आप अपने शब्दों में राइट करोगे।
जैसे मैंने यहाँ पे राइट किया declare X Y Z as int variable. किसी को समझाने के लिए यहाँ पे ये राइट किया गया कि हमें एक्स वाई जेड वेरिएबल बनाना है इंट डेटा टाइप के रूप में। तो नोटिस कीजिए तीनों के लिए हमने एक ही बार राइट कर दिया। अगर हम प्योर algorithm में राइट करते तो हमें तीन बार राइट करना पड़ता, स्टेप वन के लिए ये, स्टेप टू के लिए ये, स्टेप थ्री के लिए ये। अब अगला देखिए सी आउट का इस्तेमाल करें तो सी आउट का मतलब हो गया आउटपुट स्क्रीन पे प्रेजेंट करना इसे। तो आउटपुट के लिए देखिए क्या इस्तेमाल करना पड़ेगा हमें, हम इस्तेमाल करेंगे पैरेललोग्राम का, क्योंकि पैरेललोग्राम का इस्तेमाल इनपुट और आउटपुट दोनों के लिए आप कर सकते हो। तो आप ऐसे पैरेललोग्राम वाले शेप को बना लो। अब इसके अंदर आप इस तरह से राइट कर दीजिए, प्रिंट ऐसे राइट करेंगे, हाइफन दे देंगे और जो भी आप प्रिंट करो, जैसे आप यहाँ पे एंटर फर्स्ट नंबर प्रिंट कर रहे हो तो यहाँ पे आप डिफाइन कर दीजिए एंटर फर्स्ट नंबर। तो इसके लिए हो गया। अब हमें देखिए सी इन का इस्तेमाल करना है ताकि हम इनपुट लेकर एक्स में रख सके। तो इनपुट के लिए भी इसी शेप का इस्तेमाल करेंगे, इसीलिए कॉपी पेस्ट हम कर सकते हैं इस शेप को। इसके ठीक नीचे बनाइए, यहाँ पे आप ऐसे राइट कर दो इनपुट और समझने योग्य लैंग्वेज में यहाँ राइट कर दीजिए गेट वैल्यू इन एक्स, मतलब जो इनपुट किया जाएगा उसे आप एक्स में प्राप्त करो। अब फिर से देखिए, फिर से आउटपुट प्रेजेंट किया गया इंटर सेकेंड नंबर और फिर इनपुट लेकर वाई में रखा गया। तो यहाँ फिर से ये दोनों शेप रिपीट होगा, जगह नहीं इसीलिए मैं इसे बड़ा करता हूँ और एंड को आप चाहो तो लास्ट में लिख सकते हो जब आपका काम खत्म हो जाए। इन्हीं दोनों को वापस प्रेजेंट करेंगे और यहाँ मैं डिफाइन कर देता हूँ एंटर सेकेंड नंबर। अब देखिए इनपुट लेकर किस में रखना है हमें, वाई में, तो यहाँ इनपुट राइट करेंगे और डिफाइन कर देंगे गेट वैल्यू इन वाई। अब क्या है देखिए जेड में हमने असाइन किया एक्स प्लस वाई का एडिशन। तो जब भी वेरिएबल में डेटा असाइन करना हो या कैलकुलेशन करना हो तो रेक्टेंगुलर शेप का ही इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ लास्ट में प्रेजेंट कर दीजिए प्रिंट वैल्यू ऑफ जेड। देखिए प्रोग्राम ख़त्म हो गया, जेड तक ही हमें flow chart को बनाना था तो ख़त्म हो जाएगा। तो लास्ट में फिर से ये वाला शेप बनाएंगे जो हमने स्टार्ट के लिए बनाया था और लास्ट में ऐसे प्रेजेंट कर देंगे एंड। सबके बीच में आपके एरो वाला सिंबल होगा, जैसे यहाँ जो सिंबल मैंने आपको पढ़ाया था फ्लो लाइन, ये फ्लो लाइन का सिंबल आपके इन सब के बीच में होगा। तो देखिए मैं यहाँ पे ऐसे फ्लो लाइन वाले सिंबल को प्रेजेंट कर देता हूँ। तो देखिए बन गया इस तरह से। सिस्टम पे कंजस्टेड बनता है, क्लियर नहीं बनता है सिस्टम पे। आप कॉपी पे बनाओगे तो अच्छी तरह से बनेगा। नेक्स्ट वीडियो में हम थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड flow chart को पढ़ेंगे, क्योंकि ये बेसिक फंक्शनैलिटी के लिए ऐसा flow chart बना। अगर हमारे प्रोग्राम में कंडीशंस वगैरह होता, लूप होता, या प्रोग्राम काफ़ी बड़ा होता तो वहाँ पे flow chart अलग तरीके से बनता। इसके नेक्स्ट वीडियो को ज़रूर देखिए। वीडियो समझ में आया तो वीडियो को लाइक कीजिए। प्रोजेक्ट बेस्ड ट्रेनिंग लेने के लिए, सॉफ्टवेयर डेवलप करने के लिए, वेबसाइट डेवलप करने के लिए ऐसी ट्रेनिंग चाहते हैं तो WAP Institution की सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग क्लासेस को ज्वाइन कीजिए। Wap Institute dot com पर विजिट कीजिए और सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग पे क्लिक कीजिए। बेहतर जानकारी के लिए हमारे सेल्स टीम को कॉल करें। WAP Institute के वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।